If Big E successfully cashes in his money in the bank, wait नहीं कुछ नहीं करना है, ये फंस जाता हूँ मैं इसमें हर बार। तो yes, so much champions of the world, मैं हूँ 3dxchetan and आज हम बात करने वाले मंडे नाइट रॉ में हुए कुछ स्पेशल मोमेंट्स के बारे में जो कि मुझे लगा कि हाँ रॉ से मेमोरेबल निकल के रहा है, कंसीडरिंग के wwe चैंपियनशिप से भी रिलेटेड था। बट उसके पहले दो चीज़ें मेरे को पसंद आई। एक तो भाई quality of matches have improved on Raw for some reason, मतलब वो तो डेमियन प्रीस्ट वाले मैच से पता चल गया था। ड्रू मैकिंटायर एंड शेमस को जिस तरह से हराकर टाइटल डिफेंड करी है, Damian Priest was felt like a star, he is a true future right now. I mean Drew McIntyre को भी हरा दिया यार। ड्रू मैकिंटायर वो बंदा जिसने लास्ट ईयर ब्रॉक लेसनर को हराया था, अभी गोल्डबर्ग को भी हराया था। So what do you want? So that thing I liked. Also एक और चीज मेरे को पसंद आई, नहीं पता नहीं क्या, Nia Jax and Charlotte Flair were not wrestling, they were doing something else only. भाई उन दोनों के बीच कुछ तो बैक स्टेज में शायद पंगा हुआ था जिसके चलते ऐसा मैच देखने को मिला। और it is that कि एक्चुअली में Nia Jax is a terrible wrestler when it comes to in ring performance. मतलब आज तो हद ही पार हो गई यार। एक तो ऐसा भयानक सा कैरेक्टर बन के आती है और ऊपर से ऐसा जब मैच लड़े तो कोई भी, किसी को भी लगेगा कि यार ये तो शार्लेट को मारने आई है। सी I get it कि तुम एईडब्ल्यू को कंपटीशन समझते हो, बट एनडब्ल्यूए को भी इन्होंने कब से कंपटीशन समझना शुरू कर दिया यार। एनडब्ल्यूए में जब से पता चला है कि रिक फ्लेयर गए हैं, ऐसा लग रहा है कि अब ये शार्लेट फ्लेयर को भी उधर ही पहुंचाने की तैयारी में। ऐसा मत करो यार, किसी का बदला किसी और पे मत निकालो। बढ़िया, that match was very painful to watch and people said कि ईवा मरी बेकार लड़ती है। भाई नाया जैक्स का मैच देखो कभी। एंड फाइनली जो चीज मैं बात करने वाला था that is Randy Orton and Riddle and WWE championship pro. I think कि ये जो चीज़ हम मिस कर रहे थे, अभी तो खैर गोल्डबर्ग एंड लैशली की राइवलरी चल रही है, बट आज जिस तरह से मैंने देखा Randy Orton को लैशली को मारते हुए आरकेओ, ऐसा लगा कि bro we need this rivalry, this is pure gold. And not just that, Randy Orton, Riddle and Lashley trio में अगर ये राइवलरी चलेगी क्या मजा आएगा। wwe चैंपियनशिप जब Randy Orton के पास जा सकती है, लेकिन उसके पहले जाए अगर riddle के पास। सी इन दोनों में से वो जो सुपरस्टार हो जो लैशली को हराए, अगर वो Randy Orton की जगह riddle हो तो क्या Randy Orton का दिमाग खराब होगा भाई साहब। और उसके बाद जो इनके बीच दुश्मनी होगी, मैं चाहता हूँ ऐसा हो। Riddle जो है अभी बहुत पॉजिटिव पॉजिटिव बन रहे हैं ना, बट जब wwe चैंपियनशिप आएगी और Randy Orton उनके साथ होंगे और उन पर टाइटल नहीं होगी, तब देखना क्या हाल होगा। मैं चाहता हूँ कि ऐसा कुछ सिनेरियो बने। I am looking forward to that because इस समय अगर कोई हॉटेस्ट चीज चल रही है रॉ में वो है ऑफ कोर्स मेन टाइटल तो रहती है, and the second thing is Randy Orton and Riddle. So just imagine कि अगर ये चीज़ होती है तो that would be great. And पिछले कुछ एक दो सालों में Randy Orton के वर्ल्ड टाइटल्स उतने इम्पैक्टफुल नहीं रहे हैं, बट I think इस बार वाला शायद इम्पैक्टफुल हो, मेरे को ऐसी फीलिंग आ रही है। ये सच बताऊँ तो मैं चाहता हूँ कि Randy Orton टाइटल जीते और शार्लेट से पहले 16 टाइम का रिकॉर्ड तोड़े, प्लीज। आशुतोष शुक्ला ने लिखा, भाई आधे बंदे तो शो देखने के बिना कंप्लेन करते हैं, शो नहीं देखा, स्टोरी लाइन नहीं पता, लेकिन कंप्लेन करना है। And nowadays everyone is using term buried और buried for everyone that loses a match. हाँ ये तो मैंने बहुत देखा है, मतलब कोई भी हारता है तो वो बरी हो जाता है, पता नहीं कैसे। यार एक बरीड फॉर अलाइव मैच रख रखा है ना इन्होंने, तो ये टर्म क्या हम उसी टाइम के लिए यूज करें? नहीं, ऐसा नहीं होगा ना, अंग्रेजों ने कहा है तो हमें तो यूज करनी पड़ेगी। आशीष सिंह ने लिखा, एडम कोल एईडब्ल्यू में आ सकता है अगले एपिसोड में ही उसके, क्योंकि उसके कॉन्ट्रैक्ट में नो कम्पीट क्लॉज नहीं है। वो that is great, but I think अगर मैं एडम कोल की जगह होता तो नहीं जाता, because अगर आप स्मार्टली सोचोगे तो लाइक आपकी पार्टनर ब्रिट बेकर एईडब्ल्यू में है, वो एईडब्ल्यू की टॉप गाय टाइप है और आप wwe के टॉप गाय टाइप हो, तो आप दोनों नाव में तैर सकते हो इजीली। अगर आज दोनों कंपनी सही चल रही है बहुत बढ़िया, लेकिन आगे जब इन दोनों में से कोई भी एक कंपनी डामाडोल होती है तो रिलेशन नहीं बिगड़ने चाहिए और वो अपने पार्टनर को उस कंपनी में ला सकता है। That would be great. But again Vince McMahon को शायद इस रिश्ते नातों से उतना मतलब नहीं रहता, मतलब वो बंदा एरिक बिशॉफ और स्टिंग, मतलब इन और हल्क होगन को ले आया यार। I think Sting was a bad example क्योंकि स्टिंग से तो कोई दुश्मनी नहीं थी, बट हाँ Eric Bischoff and Hulk Hogan was perfect example. John Cena WWE fan ने लिखा, क्या टाइम आ गया, रॉ की व्यूअरशिप 2 मिलियन आ जाती है तो सबको हैरानी होती है। वो टाइम कहाँ गया जब रॉ की व्यूअरशिप 2.5 मिलियन से भी ज़्यादा आती थी हर हफ्ते, और रॉ के लिए ये आम बात थी। वैसे तो कॉन्स्टेंटली व्यूअरशिप ड्रॉप ही हुई है, फिर चाहे 2000 हो, 2005 हो, 2010 हो, बट उस टाइम पे मजा इसीलिए आता था क्योंकि हम व्यूअरशिप के बारे में सोचते ही नहीं थे ना हमें पता चलती थी। जिन्हें पता चलती थी शायद वो तब भी इंजॉय नहीं करते होंगे। तो हमें एटलीस्ट इतना तो थैंकफुल रहना चाहिए कि इंडिया में इंटरनेट लेट आया, वरना शायद हम भी सीएम पंक के टाइम पे भी कर रहे होते। CM Punk is very over pushed, he should be lost to R Truth in 3 seconds. And ऐसी मैं डेटा देख रहा था तो उसमें मेरे को पता चला कि इन जनरल देखोगे आप तो किस तरह से डेमोग्राफिक्स में या इन जनरल ही ऑडियंस का सिर्फ डिक्लाइन ही हुआ है थ्रू आउट द टाइम। 2011 से लेकर 2017 तक का ये डेटा है और ये कॉन्स्टेंटली डिक्रीज हो रहा है because internet की वजह से यार। तो <laughs> क्या व्यूअरशिप को सीरियसली लेना। एईडब्ल्यू की पहले 1 मिलियन आई थी जब सीएम पंक का डेब्यू हुआ और फिर अगले हफ्ते वो 700 के हो गई। और हमने स्मैकडाउन की बात करी कि वो 2.9 मिलियन व्यूअरशिप, पता नहीं वो क्या न्यूज़ थी, और अब पता चल रहा है कि स्मैकडाउन की 2.2 मिलियन व्यूअरशिप आई है। ये, ये मेरे को नहीं पता चलती क्या हो रहा है, बट खैर मैं तो बस थैंकफुल ही रहता हूँ गॉड से कि भैया thank you internet नहीं देने के लिए ड्यूरिंग my childhood, वरना हम भी शायद वो गोल्डन टाइम मिस कर देते हैं। Anyways, what do you guys think about Randy Orton और Riddle being a WWE champion again? Riddle of course first time. Comments में लिखकर बताओ। अगर आपको वीडियो पसंद आता है प्लीज लाइक और शेयर और चैनल सब्सक्राइब करो।
Wrestling फैंस को पास बुलाया, मीठे शब्दों से सबका दिल था चुराया।
अपने नाम का सच टम था बनाया, दो लाख का इसने परिवार था जुटाया। पर समय की मार है, ये मेहनत की हार है, ये खुद को बदलना तो मेरे शब्दों के विचार है। अफसोस है कि आज सबने इसको भुलाया, फ्राइडेज को इसने आर के ओ था लगाया, फ्राइडेज को इसने आर के ओ था लगाया।